Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे tropical thorn forests के बारे में। अभी तक हमने क्या पढ़ा, chapter स्टार्ट किया हमने हमारा natural vegetation. natural vegetation में मैंने आपको tropical evergreen forest के बारे में बताया, उसमें भी सेमी एवरग्रीन भी थे वो भी बताया। फिर हमने डेसिडियस फॉरेस्ट की तरफ शिफ्ट किया, तो डेसिडियस में हमने मॉइस्ट डेसिडियस और ड्राई डेसिडियस दोनों जगह के फॉरेस्ट एरियाज को देखे। अब मैं आपको एक होमवर्क देता हूं, चलो बताना कि दोनों के बीच में रेनफॉल वेरिएशन कितना होता है मॉइस्ट और ड्राई डेसिडियस के बीच में, ठीक है। कमेंट सेक्शन में डाल देना आंसर। अब क्या पढ़ने वाले हैं हम, अब हम स्पेसिफिकली पढ़ेंगे tropical thorn forest को। टॉपिक स्टार्ट करें उससे पहले कहानी सुनाता हूं मैं आपको। कहानी क्या है, बच्चे परेशान थे बहुत ज्यादा कि क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिल पा रहा है, ठीक है, मिल रहा है तो पैसे मांग रहे हैं, अनाप शनाप पैसे मांग रहे हैं। फिर क्या होता है, Magnet Brains जैसा एक चैनल आता है। जी हाँ, Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहां पर आप अपना सिलेबस, कंप्लीट सिलेबस, सिर्फ एक chapter, दो chapter या चार chapter नहीं, अपना complete syllabus free of cost देख सकते हो, कंप्लीट कर सकते हो वीडियो लेक्चर्स के थ्रू। सबसे मजेदार बात, ये सारे वीडियो लेक्चर्स आप जो यूट्यूब पर देख रहे हैं, आप वेबसाइट पर जाकर भी देख सकते हो और ये फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। टॉपिक पे वापस रिज्यूम करते हैं। तो देखो, tropical thorn forest. अब tropical thorn forest पूरा नेम गेम है, try to understand the heading, ठीक है। क्या लिखा है, ट्रॉपिकल। अब ट्रॉपिकल तो ऐसा है कि मैं आपसे सपने में पूछूंगा तो भी बता दोगे आप कि हाँ सर वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच का जो एरिया है वो ट्रॉपिकल एरिया कहलाता है, ठीक है। तो मतलब ये तय है कि जो tropical thorn forest के बारे में हम पढ़ रहे हैं, तो this type of forest lies in the tropical area, ठीक है, टिक लगाओ। अब क्या है, थॉर्न। थॉर्न मतलब क्या होता है, कांटे। अब कांटे कभी ना कभी तो चुभे ही होंगे, तो वो जो कांटे हैं ना, तो यहां का जो वेजिटेशन होने वाला है तो थॉर्नी होता है। मतलब क्या होता है कि उसमें कांटे होते हैं, ठीक, ये ध्यान रखना है। तो tropical thorn forest, फॉरेस्ट मतलब जंगल, जंगल तो आपको पता ही है, ठीक है। तो अब ये tropical thorn forest के बारे में हम क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो occur in areas which receive rainfall less than 50 centimetre. तो ये कहां पाया जाता है, उन एरियाज में जिन एरियाज में रेनफॉल कितनी होती है, लेस देन 50 सेंटीमीटर रेनफॉल होती है, उन एरियाज में ये वेजिटेशन आपको देखने को मिलेगा। उन एरियाज में इस तरह का वेजिटेशन आप फील करेंगे, इस तरह का वेजिटेशन आप ऑब्जर्व करेंगे normally. This consist of variety of grasses and shrubs. अब क्या होता है कि जो tropical thorn forest होता है, तो ये जो एरिया है this consist of variety of grasses and shrubs. तो यहाँ पे तरह तरह के आपको ग्रासेस देखने को मिल जाएगी, छोटी बड़ी, ठीक है। अब बड़ी में भी ऐसा नहीं कि बहुत बड़ी बड़ी कि आप छह फीट ऊंची कोई, इतनी बड़ी नहीं है, छोटी छोटी ग्रासेस, श्रब्स, छोटी छोटी झाड़ियां देखने को मिलेगी। जैसे क्या होता है, आप देखो ये छोटे छोटे श्रब्स आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह का एरिया, इस तरह का वेजिटेशन देखने को मिलेगा। अच्छा, ये जो दो लैंडस्केप मैंने आपको दिखाया है, इसमें आप एक बहुत अच्छी इंटरप्रिटेशन अगर निकाल सकते हो, ठीक है, तो निकालो। क्या क्या आप देखो यहां पे ग्रीनरी उतनी ज्यादा नहीं है, पेड़ है भी तो इक्के दुक्के पेड़ दूर दार पे कहीं पे रखे हुए हैं और वो पेड़ों में आपको उतनी ज्यादा लीव्स नहीं दिखेगी, ग्रीनरी नहीं दिखेगी। और इसके पीछे स्पेसिफिक रीजन है, क्या है कैसा है वो मैं आगे समझाता हूं आपको। देखो समझो यहां पे क्या है। तो आ, हाँ एक और चीज क्या है कि रेनफॉल का तो जो कार्यक्रम है वो तो समझा ही नहीं मैंने आपको। क्या है कि ये किन एरियाज में पाया जाता है, जिन एरियाज में रेनफॉल लेस देन 50 होती है। अगर जैसे आप देखोगे तो tropical evergreen, tropical deciduous, tropical thorn, तो ट्रॉपिकल तो तीनों जगह है, मतलब टेम्परेचर नो डाउट सिमिलर ही होने वाला है, कुछ उन्नीस बीस फर्क आएगा। लेकिन फर्क किस चीज का आ गया, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दो इंडिकेटर बताए थे, एक टेम्परेचर, दूसरा प्रेसिपिटेशन। तो प्रेसिपिटेशन में यहां पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, एक जगह पे 200 से ज्यादा थी एवरग्रीन हो गया, 200 से कम हुई डेसिडियस आ गया। अब वो 200 में भी जैसे आप देखोगे 50 या फिर 50 से कम, 50 सेंटीमीटर से कम जहां रेनफॉल आएगी तो वहां पे डेसिडियस। तो पूरा खेल कौन गवर्न कर रहा है, ट्रॉपिकल टाइप ऑफ वेजिटेशन में रेनफॉल, प्रेसिपिटेशन। प्रेसिपिटेशन जैसे जैसे कम होते जाएगी टाइप ऑफ वेजिटेशन बदलते जाएगा, ग्रीनरी बदलती जाएगी। Precipitation is equal to P is equal to G, तो प्रेशर और ग्रेडियंट ग्रेडियंट पे मत चले जाना, ठीक है, फिजिक्स नहीं पढ़ रहे हम। तो P is equal to G मतलब क्या है कि जितना प्रेसिपिटेशन होगा उतनी ग्रीनरी होगी, सिंपल सी चीज है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और यहां पे आप देख रहे हो तो प्रेसिपिटेशन कम है, ग्रीनरी कम है। अब आगे क्या है, it includes semi arid areas. Precipitation पता चल गई, टेम्परेचर पता चल गई, एरिया देखो, ठीक है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बेसिस समझाए थे। एरिया क्या है, तो it includes semi arid areas of south west Punjab, south west Punjab के सेमी एरिड एरियाज, ठीक है। तो पंजाब तो वैसे आप देखोगे हरियाली है एकदम, लेकिन जो साउथ वेस्ट पार्ट है पंजाब का, तो नीचे की तरफ क्या है आपको ये देखने को मिलेगा कि वहां पे tropical thorn forest देखने को मिल जाएंगे। हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, ठीक है। तो एक जो पूरा का पूरा ये वाला रीजन है, अगर ऑब्जर्व करोगे तो ये वाला जो पूरा रीजन है, ठीक है, ये रीजन क्या हो गया, ये tropical thorn forest जो है, tropical thorn forest यहाँ पाए जाते हैं। और बीच में ये एम्बिडेड चेरी जो है, ठीक है, केक के अंदर चेरी रहती है ना, उसी तरह से ये भी है। तो यहाँ पे भी आपको प्लेटू वाले रीजन में भी जहां पे बारिश क्या हो रही है, कम हो रही है, ये जो रेन शेडो एरिया है ना, वेस्टर्न घाट जिसका लीवर्ड साइड जो है, तो वो वाला जो एरिया है वहां पे भी आपको थॉर्न वेजिटेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये एरियाज में पाए जाते हैं। In this forest plants remains leafless for most part of the year and give an expression of scrub vegetation. अब देखो यहां पे आप इसको प्रकृति की संरचना कह लो, ठीक है, कि किस तरह से नेचर ने अपने आप को बुना हुआ है कि वो हर जगह एडजस्ट करके चल रही है चीजें। बारिश कम हो रही है ना, बारिश कम हो रही है तो क्या होगा कि वैसे ही ग्रीनरी कम है। अब वो जितनी बची किची ग्रीनरी है उसमें क्या होगा, उसमें भी अगर मान लो कि गर्मियों में क्या होता है, ट्रांसपिरेशन हो जाएगा बहुत ज्यादा, तो बचेगा ही क्या वहां पे, उनके पास पानी के नाम पे कुछ बचेगा ही नहीं, क्योंकि पहले ही कम पानी मिल रहा है। तो इस एरिया में जो फॉरेस्ट होते हैं, तो इन दिस फॉरेस्ट, ठीक है, ये tropical thorn forest जो होते हैं, तो plant remain leafless for most of the part.
अधिकतर समय तक प्लांट्स पे क्या रहती है, पत्ती ही नहीं रहती है। अब पत्ती नहीं है, ये छोटी छोटी पत्ती, बबूल का पेड़ देखा है, तो एक एग्जांपल जैसे क्या हो गया, important species found here are babool. बबूल का जो पेड़ होता है तो अब उसमें पत्ती कितनी बड़ी रहती है, इतनी बड़ी कि एक उंगली पे भी चार पत्ती आ जाएगी आपके। अब वो प-, पत्ती भी क्या ऐसी स्वैग में खड़े होकर बोलते हो कि ले लो ट्रांसप्लांटेशन कर लो, कहां से कर लोगे। तो उस तरह से क्या है, नेचर में आप देखोगे ना तो बहुत, अ, अ, तरीके से हर चीज को क्या दिया गया है। उस जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि natural vegetation क्या है, natural vegetation को जब आप, अ, अ, कह सकते हैं कि बिना इंटरफेरेंस के छोड़ देते हो ना, तो वो नेचुरली अपनी जगह बनाता है। किसके बीच में? वो नेचुरली उन नेचुरल फैक्टर्स के बीच में अपनी जगह बनाता है। वो जो स्पीशीज रहती है वो स्ट्राइव करती है to adjust itself into that atmosphere, into that nature, into that climate. ठीक है, वही चीज यहाँ पे हुई है। तो आप देखोगे कि यहाँ पे प्लांट्स जो रहते हैं तो लीफलेस रहते हैं, या फिर होती भी है लीव्स तो बहुत छोटी होती है, ताकि जिसके चलते क्या है ट्रांसपिरेशन से बचा जा सके, जो वाटर लॉस हो रहा है उससे बचा जा सके। फॉर एग्जाम्पल जैसे क्या है बबूल, बेर, ये सारे पेड़ है। अब इनकी सबकी लीव्स भी देख लेना आप उठा के, छोटी छोटी लीव्स देखने को मिलेगी आपको। वाइल्ड डेट पाम, ठीक है, खजूर, तो, अ, कायर, नीम, अ, खेजरी, पलास, खेजरी पलास, ये सारे जो पेड़ रहते हैं तो बहुत छोटी छोटी पत्तियां रहती हैं इनमें। अ, अब पलास में आपको ऑरेंज ऑरेंज फ्लावर ही दिखेंगे, पत्ती कम देखने को मिलेगी एक्सेट्रा। अब क्या है देखो, अ, टसोकी ग्रास, ये ग्रास रहती है यहाँ पे। टसोकी ग्रास देखोगे तो इस तरह की ग्रास पाई जाती है इनके बीच में, जैसे कहीं कहीं वेजिटेशन है, कहीं कहीं, आ, आपको मतलब ट्रीज देखने को मिलेंगे और इस तरह का ग्रासलैंड देखने को मिलेगा। कैक्टस वगैरह भी जैसे यहाँ के ही क्या है, आ, इसी फैमिली के लोग हैं वो लोग भी। तो टस-, टसोकी grass grows up to height of 2 metre as a as the under growth. तो अंडर ग्रोथ जो रहती है, जो जमीन पे हो रही है, तो वो टसोकी ग्रास रहती है जो कम पानी में। अच्छा एक चीज और बताता हूं मैं आपको, ये जो पेड़ रहते हैं ना यहाँ के, तो इन पेड़ों की एक विशेषता ये भी होती है कि इनकी रूट्स जो रहती है बहुत गहरी रहती है, रूट्स बहुत ज्यादा गहरी रहती है। अब रूट्स गहरी रहने, रहने का कारण क्या है, सिंपल सी चीज है, पानी की कमी है ना, तो दूर दूर तक जाके पानी खींच के लाने की कोशिश करेगी। गहरी जड़ें रहती है, पत्ती छोटी रहती है। तो ये जो चीज मैं आपको समझा रहा हूं ना अभी तक, जैसे एवरग्रीन में भी बताया, डेसिडियस में भी बताया और यहाँ पे थॉर्न फॉरेस्ट में भी बता रहा हूं, तो ये अडेप्टेबिलिटी बताती है कि नेचर जो है वो अपने हिसाब से क्या करता है। नेचर में जो आप वेजिटेशन देखोगे वो अपने हिसाब से क्या हो जाता है, अडेप्टिव हो जाता है। और ये सिर्फ पेड़ों तक सीमित नहीं है, इंसानों में भी है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं आपको बताता हूं, आप जैसे देखेंगे क्या कि अफ्रीका में डार्क स्किन कॉम्प्लेक्शन क्यों देखने को मिलेगा लोगों का, तो वहां पे स्पेसिफिक रीजन है। क्यों? क्योंकि वो क्लाइमेटिक कंडीशन ऐसी है कि लोगों ने अपने आप को अडेप्ट कर लिया उस तरह से कि डार्क स्किन रहेंगे तो मतलब वो नेचर का वो प्रभाव आया ना। फिर आप जैसे देखोगे क्या कि जो हिमालयन रीजन्स में रह रहे हैं, ये एग्जांपल और ज्यादा सूटेबल रहेगा, तो नेचुरली उन लोगों की आंखें ऐसी कुछ रहती, खुलती कम है। क्यों? क्योंकि आप देखो वहां पे वो एल्टीट्यूड ज्यादा है, तो वहां पे सोलर लाइट, सोलर इंसुलेशन जो आ रही है वो रिफ्लेक्ट होती है और आप चाहकर भी आंखें नहीं खोल सकते हो, ऐसे बहुत बड़ी बड़ी आंखें करके नहीं देख सकते हो। तो over the period of time generation to generation क्या हो गया कि लोग वैसे अडेप्टेबल हो गए कि उनकी आंख होती ही छोटी है। तो नेचर में हर चीज क्या हो जाती है, नेचर के अकॉर्डिंगली अडेप्टिव हो जाती है। तो वैसे ही पेड़ पौधों का भी है कि वो जहां उनका जो क्लाइमेटिक कंडीशन है, उनके आजू बाजू जिस तरह का सिचुएशन है उसमें अडेप्टिव हो जाते हैं, ठीक है। और इसीलिए हम कहा कहते हैं क्या कि change is the, uh, law of universe. आपको हर चीज को बदलाव ला, लाते रहना होगा और बदलाव को एक्सेप्ट भी करना पड़ेगा। चेंज इज गुड, ठीक है। हमेशा इस चीज को समझ के रखना कि कभी कुछ बदल भी रहा है आपके जीवन में तो उसको रेजिस्ट मत करना, फ्लो के साथ में देखना, बदल, अपने आप को बदल के देखना। हार्ड होता है बदलना, लेकिन बदलाव बहुत जरूरी है, ठीक। वो हो गया। अब ये इसी के साथ टॉपिक भी हो गया, तो हमारा टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट होता है tropical thorn forest. इस टॉपिक को हमने पढ़ लिया है, सारी चीजें जितनी भी डिटेल्स थी, छोटा टॉपिक था बुक में, सारी चीजें मैंने बता दी है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet brains पर क्लास 4 से क्लास 12 तक बता चुका हूं मैं आपको क्या मिलेगा आपको, ठीक है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में अगले टॉपिक के साथ जो है माउंटेन फॉरेस्ट। तो माउंटेन फॉरेस्ट के बारे में हम Next Video में पढ़ने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.